Chhattisgarh में विधानसभा चुनाव के लिए तारीखों का ऐलान हो गया है। राजनीतिक पार्टियों के तरफ से रैली के दौरान जनता को लुभाने की कोशिश भी की जा रही है, तो खूब बयानबाजी भी हो रही है। राज्य में महादेव ऐप मामले में बड़ी कार्रवाई देखने को मिली है, तो इस पर भी आरोप प्रत्यारोप तेज हो गए हैं। इस चुनावी माहौल के बीच आपको बताएंगे Chhattisgarh की तमाम वो बड़ी खबरें जिनका असर राजनीति से लेकर राज्य की आम जनता पर पड़ता है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Chhattisgarh का छत्रप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। खबरों को विस्तार से जाने उससे पहले एक नजर आज की टॉप हेडलाइंस पर। Mahadev App case मामले में ईडी ने दायर की charge sheet, प्रमोटरों समेत 14 लोगों के नाम शामिल, अब रडार पर 19 बॉलीवुड कलाकार। Mahadev Satta App पर तेज हुई सियासत, CM Bhupesh Baghel का BJP पर पलटवार, केंद्र सरकार पर लगाए गंभीर आरोप। Congress ने जारी किए स्टार प्रचारकों की लिस्ट, Rahul Gandhi के साथ Chhattisgarh में 40 नेता संभालेंगे रैलियों की कमान। Chhattisgarh चुनाव के लिए आपने जारी किए स्टार प्रचारकों की लिस्ट, जेल में बंद Sanjay Singh और Sisodia का नाम भी शामिल। Chhattisgarh में चुनाव से पहले BJP नेता की हत्या, घर में घुसकर मारी गोली, BJP ने बघेल सरकार पर लगाए गंभीर आरोप। सबसे पहली खबर में बात Mahadev App case की। प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट की धारा 44 और 45 के तहत 14 लोगों के खिलाफ Mahadev App ऑनलाइन सट्टेबाजी घोटाले में अपनी पहली charge sheet दायर की है। ईडी की एक सौ संतानवे पन्नों की charge sheet में सौरभ चंद्राकर, रवि उप्पल, विकास छापरिया, चंद्रभूषण वर्मा, सतीश चंद्राकर सहित 14 लोगों के नाम आरोपियों की लिस्ट में शामिल हैं। सबूत के रूप में 8,800 से अधिक पेज के दस्तावेजों का हवाला दिया गया है। वहीं ईडी के अधिकारियों ने कहा है कि शुरुआती जांच से पता चलता है कि घोटाला 6000 करोड़ रुपए का हो सकता है। ईडी ने अपराध की आय के रूप में कुल 41 करोड़ रुपए पहले ही अस्थायी रूप से जब्त किए हैं। घोटाले के कथित किंगपिन और Mahadev App के प्रमोटर सौरभ चंद्राकर और रवि उप्पल को ईडी ने मुख्य साजिशकर्ता के रूप में नामित किया है। एजेंसी ने दोनों पर ऐप के जरिए जुआ खेलने और मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप लगाया है। आरोपी सतीश चंद्राकर को रवि उप्पल और सौरभ चंद्राकर के दुबई भाग जाने पर Mahadev App के संचालन में मदद करने के लिए नामित किया गया है। जानकारी के अनुसार सतीश ने पैसे दिए और Mahadev App के लिए आईडी खरीदी। इस आईडी का उपयोग ऐप का उपयोग करके दूसरों को दाव लगाने के लिए किया जाता था। आय को सतीश चंद्राकर और दुबई स्थित प्रमोटरों द्वारा 70 से 30 फीसदी के हिसाब से बांटा गया था। वहीं एक पुलिसकर्मी चंद्रभूषण राय को भी ऐप से अपराध की आय को वैध बनाने और संदिग्धों के बचाव के लिए नामित किया गया है।
राय के रिश्तेदारों के उद्यमों का इस्तेमाल कथित तौर पर धन शोधन के लिए किया गया था। उसका नाम भोपाल में एक ट्रैवल एजेंसी के मालिक के साथ भी लिया गया है। वहीं मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जांच का अगला चरण बॉलीवुड सितारों पर प्रभावशाली लोगों और टीवी अभिनेताओं पर केंद्रित है, जिन्हें कथित तौर पर ऐप को बढ़ावा देने के लिए हवाला के जरिए भुगतान किया गया था। इतना ही नहीं, ईडी के वकील ने कहा कि जांच का अगला चरण महादेव ऐप के प्रमोटरों को राजनीतिक संरक्षण के आरोपों को उजागर करना होगा। उन्होंने कहा कि इस बात के सबूत हैं कि Chhattisgarh में कुछ पुलिसकर्मियों ने सक्रिय रूप से आरोपियों के साथ मिलीभगत की और उन्हें सुरक्षा प्रदान की। यह जांच का विषय है कि क्या यह राजनीतिक आकाओं के इशारे पर किया गया था। दूसरी खबर में बात Mahadev Satta App पर मचे घमासान की। Chhattisgarh में वार पलटवार का दौर जारी है। Mahadev Satta App को लेकर एक बार फिर सियासत शुरू हो गई है। CM Bhupesh Baghel ने Mahadev Satta App को लेकर BJP पर बड़ा हमला बोला है। उन्होंने केंद्र सरकार पर आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने चुनावी फंडिंग ले लिया होगा, इसलिए ऐप बंद नहीं करवा रही। उन्होंने BJP के उन आरोपों पर भी पलटवार किया जिसमें BJP ने आरोप लगाया था कि Mahadev App के जरिए दाऊद और पाकिस्तान का पैसा Congress को मिल रहा है। भूपेश बघेल ने BJP के आरोपों पर पलटवार करते हुए कहा कि Mahadev App बंद करना केंद्र सरकार का काम है, राज्य सरकार का नहीं। केंद्र सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि सरकार Mahadev App क्यों नहीं बंद कर रही, कहीं चुनावी फंड तो नहीं ले लिया। उन्होंने कहा कि Mahadev App पूरे देश में चल रहा है, उसमें BJP के लोग भी शामिल हैं। भूपेश बघेल ने कहा कि केंद्र सरकार सट्टा ऐप पर जीएसटी लगाकर पैसा वसूल रही है, ये ऐप लोगों को बर्बाद कर रही है, लेकिन सरकार खामोश है, कोई कार्रवाई नहीं कर रही। आगे भूपेश बघेल ने चर्चा करते हुए कहा कि हमारी सरकार ने जितनी कार्रवाई की है शायद ही किसी राज्य ने की हो। बघेल ने कहा कि अब तक इस मामले में 450 लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है। पुलिस इस मामले में लगातार कार्रवाई कर रही है। अगली खबर में बात Congress के स्टार प्रचारकों की। Chhattisgarh विधानसभा चुनाव के लिए Congress ने अपने स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी कर दी है। लिस्ट में 40 नाम शामिल किए गए। इस लिस्ट में राज्य के साथ साथ केंद्र के कई बड़े नेताओं को भी शामिल किया गया है। Congress ने जो लिस्ट जारी की है उस लिस्ट में Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, Rahul Gandhi, प्रियंका गांधी, भूपेश बघेल समेत कई दिग्गज नेताओं के भी नाम शामिल हैं। बता दें कि BJP पहले ही अपने स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी कर चुकी है। BJP ने Chhattisgarh चुनाव के लिए 8 केंद्रीय मंत्रियों को जिम्मेदारी सौंपी है। वहीं Congress अपने 40 स्टार प्रचारकों के साथ मैदान में उतरेगी और अपने बीते 5 साल के Congress सरकार के कार्यकाल का प्रचार जनता के सामने करेगी। Chhattisgarh में विधानसभा चुनाव में मतदान को लेकर अब पहले फेज में ज्यादा दिन का समय नहीं बचा है। Chhattisgarh में 7 नवंबर को 20 सीटों पर मतदान होना है। पहले फेज में नक्सल प्रभावित जिलों की सीटें शामिल हैं। Congress ने अपने लिस्ट में 2 राज्यों के सीएम को भी स्टार प्रचारक के रूप में शामिल किया है। Congress ने कर्नाटक के सीएम और हिमाचल प्रदेश के सीएम को इस लिस्ट में शामिल किया है।
इस खबर में बात आम आदमी पार्टी के स्टार प्रचारकों की लिस्ट की। Chhattisgarh विधानसभा चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी खूब जोर शोर से प्रचार प्रसार में लगी है। इसी कड़ी में आम आदमी पार्टी ने Chhattisgarh चुनाव के लिए स्टार प्रचारकों की सूची जारी कर दी। गौर करने वाली बात यह है कि पार्टी के जो नेता जेल में बंद है, उनका भी नाम इसमें शामिल है। बता दें कि जेल में बंद नेता Sanjay Singh, मनीष Sisodia भी स्टार प्रचारक के लिस्ट में शामिल है। आपने अपने सैंतीस स्टार प्रचारकों की सूची जारी की है। इस सूची में दिल्ली के सीएम और आपके राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल, पंजाब के सीएम भगवंत मान, आप सांसद Sanjay Singh, पार्टी नेता मनीष Sisodia और अन्य पार्टी नेता के नाम शामिल हैं। गौरतलब है कि Sanjay Singh और पार्टी नेता मनीष Sisodia, जिनका नाम सूची में तीसरे और पांचवें स्थान पर है, फिलहाल कथित शराब घोटाला मामले में जेल में बंद है। इतना ही नहीं, उनकी मुश्किलें बढ़ती भी जा रही हैं। ऐसे में पार्टी की तरफ से उनका नाम इस लिस्ट में शामिल करना कई तरह के सवाल खड़े करता है। बता दें कि दिल्ली और पंजाब के मंत्रियों के अलावा आप सांसद राघव चड्ढा और क्रिकेटर हरभजन सिंह को आम आदमी पार्टी ने Chhattisgarh के लिए स्टार प्रचारक बनाया है। आपने Chhattisgarh में 2018 के विधानसभा चुनाव में पहली बार अपनी किस्मत आजमाई थी और कुल 90 सीटों में से 85 पर अपने उम्मीदवार भी उतारे थे, लेकिन राज्य में अपना खाता तक खोलने में असफल रही। वहीं इस बार केजरीवाल जीत का दावा कर रहे हैं। बता दें कि Chhattisgarh विधानसभा की 20 सीटों के लिए मतदान 7 नवंबर को होगा, जबकि बाकी 70 सीटों के लिए वोट दूसरे चरण में 17 नवंबर को डाले जाएंगे। Chhattisgarh में वोटों की गिनती चार अन्य चुनावी राज्यों के साथ 3 दिसंबर को निर्धारित की। अगली खबर में बात BJP नेता की हत्या की। मानपुर के सरखेड़ा में BJP नेता को नक्सलियों ने मौत के घाट उतार दिया। जानकारी के अनुसार BJP नेता विरजू तारम पूजा करके घर लौट रहे थे। इस दौरान रास्ते में घेर कर नक्सलियों ने उन्हें गोली मार दी। वो दिन भर पार्टी के मोहल्ला कार्यक्रम में उपस्थित थे। चुनाव के समय हुई इस घटना से दहशत का माहौल पैदा हो गया है। BJP के पूर्व मंडल महामंत्री विरजू तारम की छवि कद्दावर आदिवासी नेता के रूप में थी। वहीं एक तरफ विधानसभा चुनाव के दरमियान BJP नेता की हत्या से फिर लंबे अंतराल के बाद मानपुर में नक्सल घटना को लेकर दहशत का माहौल कायम हो गया है, तो दूसरी तरफ BJP सरकार पर हमलावर हो गई है। पूर्व सीएम रमन सिंह ने सोशल मीडिया एक्स पर कहा है कि मोहला मानपुर के आदिवासी भाजपा नेता विरजू तारम की हत्या एक बार फिर भाजपा कार्यकर्ताओं को डराने की कोशिश के लिए हुई। मैं शोक संपन्न परिजनों के प्रति संवेदनाएं व्यक्त करते हुए यह वादा करता हूं कि इस कुशासन के विरुद्ध हम डरने या रुकने वाले नहीं हैं। इस अत्याचारी सरकार से लहू के एक एक कतरे का पूरा हिसाब लिया जाएगा। वहीं BJP के प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव ने कहा कि यह टारगेट किलिंग है, कार्यकर्ताओं की शहादत व्यर्थ नहीं जाने देंगे। उन्होंने Congress की सरकार पर गुंडाराज को संरक्षण देने का आरोप लगाते हुए कहा कि Congress सरकार को उखाड़ फेंकेंगे और शांति और कानून का राज कायम करेंगे। वहीं गौर करने वाली बात यह है कि मानपुर के भीतर कई BJP नेताओं को नक्सली संगठन के द्वारा जन अदालत में मौत देने का फरमान है। काफी संख्या में मानपुर औंधी के भीतर अब तक जनप्रतिनिधियों को नक्सली मौत के घाट उतार भी चुके हैं, जो नक्सली संगठन के टारगेट में हैं। उन्हें किसी भी प्रकार की सुरक्षा देने में पुलिस महकमा और शासन पीछे हट गया है। तो इसी के साथ हमारे शो Chhattisgarh के छतरप में फिलहाल के इतना ही। कल एक बार फिर से Chhattisgarh की तमाम बड़ी खबरों को लेकर हाजिर होंगे। चुनावी हालचाल आपको बताएंगे। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।